जेहिंद वंद्यमात्रम स्वागत है मेरे सबी सातियों का आपके अपने फेवरेट एजुकेशन फ्लेट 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 फर्म जॉब्स विद परकास पर जी हाँ सातियों राजिस्तान हाई कोट LDC के मोडल पेपर लगातार जारी है तो मेरे सबी साती एक बार क्लास से ला सवाल राइट हो रहे हैं कितने सवाल रोंग हो रहे हैं सांदार त्रिके से रिवीजन करना है हर एक चेप्टर का तो पहला सवाल लेते हैं सातियों इंदी का कि निमलिकित मैं से किस विकलप में सही संदी विचेद नहीं किया गया आराम से चारों देखना है और जवाब द नाम लेक नहीं है तो कौन सा विकलब पे पहरे सातियों जिसमें संदी का नाम है वो गलत लिखा गया है आराम से देखना है आराम से जवाब देना है बाई जल्दी बाजी किसी बात की नहीं गड़नी पेचान रो देखें बिलकुल सांदार उप्सन सी आपका बिलकुल राइ ना इससे सवाल को क्योंगी इसी तरिके के सवाल में अगर आ आपको चारो अपशन आते हैं तब भी आप राइट आeps talk दे सकते हो तो यह हुँदर का आपके नदी धन अरपने नदी अरपने किस विकलब के सबी सब्दों में सहीशन्दी सब्द है तो कौन सा विकलब है ज किसे विकलप के दोनों सब्दों में दुवंद समास नहीं इनमें से विकलप के दोनों सब्दों में आपके दुवंद समास नहीं यह सवाल भी सांदार लेवर का लडीसी में लडीसी में से तरीके के सवाल देखने को मिलते हैं मेरे साथी तो यह होगा आपके नील पीत ऊंच नीज बेलकुल सांदार इसमें आपके द्वन्द समास नहीं किसे विकलप में सामाशिक पद का सही विग्रे नहीं कौन से विकलप में प्यारे साथ यूं सामाशिक पद का सही विग्रे नहीं बताओ देखिए फटा पड़ मातर 5 सेकट में हर एक साथी का राई टांस राना चाहिए बहए मातर 5 सेकट में तो यह ज़ाएगा आपके ग्राम गते ग्राम को आगते यह आपके स्रासर गलत हो ज़ाएगा जिस सामाशिक पद में उप मे और उप मान का समन्द होता है उसे क्या कहते है भई क्षीश सामसिक पत नहीं बना हुआ बिल्कुल सांदार मेरे सेर करम के नुसार करमानुसार करम के नुसार करमानुसार लीजिए सातियों संग्रस को आगे बढ़ाते हैं सांदार तरीके से कलास रहने वाली है आजगी कौन सा उपसरग संस्कृत का नहीं है इनमेंसे कौन सा ऐसा उपसरग है जो प्यारे साथियों संस्कृत का नहीं है अराम से सोच समझगर जवाब देना है साथियों बिल्कुल सांदार उपसन सी अद निमलिकित मेंसे किस विकलप में परा उपसरग परयोग नहीं हुआ इनमेंसे कोन से विकलप में आपके परा उपसरग का परयोग नहीं किया गया कोन से विकलप में परा उपसरग का परयोग नहीं किया गया तो वह होजएगा आपके परादीन किसे विकलप में उप्सरग युखत सबद नहीं है भई एक ऐसा विकलप है जिसमें आपके उप्सरग युकत सबद ही नहीं उससे विकलप की पेचान प्यारे साथ यह आपको अगर नहीं है भई कौन से विकलप में प्यारे साथ ही हूँ सही विदेशी उपसरग परियुक्त नहीं हुआ बताओ देखें विदेशी उपसरग परियुक्त नहीं हुआ भाई विदेशी की बात हो रही है यहां पर ओप्सन ए हो जाएगा भाई बेफजूल निमलिकित मेंसे तदित पर्तिय का परकार नहीं इनमेंसे कौन सा आपके तदित पर्तिय का परकार नहीं आराम से सोचिए समझिए और जवाब दीजिए भई तो यह होजाएगा आपके करन वाद्चा के तदित पर्तिय यह पर्तिय युकते सही सबद नहीं इन में से कुन सा सबद है जो आप के ये पर्टे से नही बना वा ये पर्टे की बात करा हूँ मैं ये पर्टे की बिल्कुल सांदार जवाब भाई महतम्य yeah किसे विकलप में सभी सब्दों में एक पर्टे का पर्यूग किया गया है अराम से जवाब देना है सातियों एक जाम में डिटो सवाल देखने को मिल सकते हैं भई तो राई टांसर आपके रागव भारगव और पार्थ हो जाएगा इनमें आपके ए परतिया लगा हुआ है बुहारी सबद में कोन सा परतिय है बुहारी सबद है इसमें बाई पढ़ती है कोन सा है बुहारी सब्द में बुहारी सब्द में पढ़ती है बतो देखें बिल्कुल सांदार मेरे साथ ही इपढ़ती है कोन सा पढ़ती है इपढ़ती है किसे विकलप में सबी सब्द है वो सुध है कोन से विकलप में प्यारे साथ ही हूँ सबी और नवरातर उज्वल तदूपरांट और नवरातर नेक्स्ट इस सवाल के वर बढ़ते हैं सातियों यह देखे भई मनोपसाद सरदोसव और मात्रानुमती सब्दों में असुदी का कारण क्या है भई किस परकार के असुदी है इन तिनों सब्दों में अराम से सोचना है असुद संदी अगला सवाल आपके सामने है कि सही वरतनी सब्द का चेन कीजिए इन में से सही वरतनी वाला सब्द को नसा है व्यों होजेगा मेरे साती ग्रिहनी बिलकुल अपसंदी आपका सत्य है असुद वरतनी वाले सब्द को बतो देखे असुदी वरतनी वाले कौन सा सब्द है वो बिल्कुल असुद है भई अराम से पेचान गरना है बिल्कुल सांदार आसिर वाद हाती का प्रियावाची सब्द नहीं इनमे से कौन सा आपके हाती का प्रियावाची सब्द नहीं है हाती का प्रियावाची सबद नहीं है बिलकुल वे हो जाएगा आपके एरावत कीरण का समानार्ती नहीं है इनमें से कोन सा आपके कीरण का समानार्ती नहीं है भई कीरण का समानार्ती सबद है सोरी है भई कीरण का समानार्ती सबद गोन सा इनमें से और कौन सा नहीं है तो वे है आपके मरीची कौन सा है मरीची किसे विकलब के समी समदे वो परियाईवाची है इनमें से भई कौन से विकलब के समी समदे वो परियाईवाची है कौन से विकलब के समी समदे वो परियाईवाची है आराम से जवाब देना है सातियों जल्दी बाजी किसी बात की नहीं है भई बेलकुल वे हो जाएगा आपके पादप वीटप और दुर्म सामिस का सही विलोम क्या है सामिस का सही विलोम बतो देखें सामिस सामिस का सही विलोम बतो देखें पुरातन का बिल्कुल यह हो जाएगा आपके नवीन विशिष्ट का विलों बतो विशिष्ट का अफोजिट बतो देगा एंटोनियम बिल्कुल सामान्यी क्या हो जाएगा विशिष्ट सामान्यी उपल और उत्पल सब्दिगम का सही अर्थ क्या है एक है आपके उत्पल दो इनकी सब्डून की पेचान आस साथ यों आपको करनी है। बई क्या होगा इन दोने रहत नोरुपका है। मातर पांस सेगिंड है आपकेपस तो यह ज़िए का आपके आपके उपला और इत्पल मतलब होता है आपके धियान रखना तर्णी और तर्णी सब्धिकम का से अर्थ क्या है एक तो है तर्णी एक तर्णी इन दोनों के अर्थ क्या है बतो देखें बिल्कुल तर्णी मतलब होता है सूरिय और तर्णी मतलब होता है आपके नाव तो दिल दिमाग मस्तिक में चाप लेना साथ ही हो एकजाम में डिटो सवाल चपेंगे भाई ये मेरा वादा है आपसे जो बुड़ाने हो आंगन अरत देने वाला सब्द क्या है जो बुड़ाने हो और आंगन एक आत अरते जो बुड़ाने हो और एक आरते आंगन अब बताओ देखें किसे हैं ये दोनों अर्त हैं ये है आपके अजर और अजीर के अजर का और अजीर का करमस है बाई नेक्स्ट सवाल के और बढ़ते हैं साती हो फटापड मेरे सबी साती टेलीग्राम ग्रूप को जोईन कर ले भाई टेले ग्राम गुरुब को जोइन कर ले ऐल डीसी के लिए अती मैं तक पूर नोट से डाल रहा हूँ और बाई डेले आ आपके क्विज डाल रहा हूं अल डीसी के लिए और साथ मैं भाई फीडिय भी डाल रहा हूं मोडल पेपरों की तो चरक कार्थ बतो देके नरक कार्थ यमलोग है तो नक कार्थ क्या भई जब नरक कार्थ है यमलोग है तो फिर नकर कार्थ क्या भई नरक कार्थ हो गए आपके यमलोग है तो फिर नकर कार्थ बतो देखें बिल्कुल सांदार मेरे साती मगरमच क्या हो जाएगा मगरमच उत्तर पुर्वे इसान कहेते हैं तो दक्षिन पुर्वे को क्या कहेते हैं उत्तर पुर्वे को इसान कहेते हैं तो दक्षिन पुर्वे को किस नाम से पुकारते हैं दक्षिनपुरीवा को किस नाम के पुकारा जाता है तो इसको पुकारते हैं वह आपकी आगनही जमाम से आगनही है वह हती Raj audi सिक्रा Weight बिल्कुल सांदर मेरे साती सास्तर क्या हो जाएगा सास्तर वाक्यांट के लिए एक सब्द के संदर Mensch में इसंगत विकलप चुनिये देखें इनमें इसे एक विकलप है वो आपके स्रासर गलत है उससे गलत विकलप की पेचान प्यारे साथ ही यह आपको करने है मात्र पांस सेकंड है आपके पास बिल्कुल सांदर सी हो जाएगा उल्टा दिया गया उप्तियेगा होता है वह जो मीठी वानी बोलता है उसे क्या बोलते हो आप मीठी वानी बोलने वाले को आप क्या बोलते हो वाक्यांड के लिए एक सबद है मेरे सेर तो ये होज़ेगा आपके मिश्ट बासी पक्षी बाण बादल सूर्य विमान निम्न मैंसे किसके वाचक है पक्षी हो गया बाण हो गया बादल हो गया सूर्य हो गया और विमान हो गया ये भाई किसके वाचक है तो ये है प्यारे साथियों आपके नबजर के किसके नबचर के सेंदव सबद का सही अर्थ नहीं होता इनमें से कौन सा आपके सेंदव सबद का सही अर्थ नहीं होता सेंदव बिलकुल सांदार मेरे साती समूंदर किसका नहीं होता समूंदर का नहीं होता श्यामा सबद के अन्यकारती किस से विकलप में है कौन से विकलप में आपके श्यामा सबद के अन्यकारती सबद है श्यामा तो वे हो जाएगा आपके इस्तरी काली गाय और कोयल बड़ेई विश्यो करमा सुतरदार सरप विश्ये से किस सबद के अन्यकारती है इस्टार कर लेना प्यारे साथियों इसे सवाल को हिंदी का सांदार मोस्ट इंपोर्टन इपिसन है आपके हाई कोट LDC के लिए ये हो जाएगा मेरे साथी तक सक क्या हो जाएगा तक सक वाचे का परकार नहीं होता इनमें से कौन सा आपके वाचे का परकार नहीं होता बिल्कुल वे होज़ेगा आपके करतली है वाचे अकबार पढ़े जाते हैं इसमें वाचे कौन सा है वाचे सुरी वाचे कौन सा है बतो देखें बिल्कुल वह औक करम वांची कौन सा होज़एगा करम वांची लीजे बाई क्लास को आगे बढ़ते हैं निमलिकिद मेंसे किस वांची का हुलिय के सही हुए इनमेंसे कौन सा वांची है जिसमें जो वांची दिया गए आपको वो गलत दिया गए ہے अराम से पेचान करना है भाई सोच समझ गरे हर एक पेलू को ध्यान में रकरान से देना है मेरे सबी LDC के साथियों को पहला देख लिया दूसरा भी देख लिया होगा तीसरा भी भाई मुझे बिल्कुल साथी देख रहा है बिल्कुल सांदार ये होज़ेगा आपके ऐसे वाकियों में किरिया है वो अक्रमक या सक्रमक हो सकती है ये सरासरा गलत है निमलिकित में से असुद वाकिय कुन सा नहीं इनमे से कुन सा वाकिय है वो आपके असुद नहीं है यानि कि बिल्कुल सुध है सुध वाकिय की पेचान गड़नी है भई सवाल को भी इस तरीके से गुमा सकते हैं आपके पेपर में ध्यान रखना भई इसके बाद क्या हुआ या आपके बिल्कुल सुध है निमल कितमे से किस वाकिय में लिंग समन्द ये सुध है इन में से भाई कौन से वाकिय में आपके लिंग सम्मन दिया सुद ये बता हूँ देखें बिल्कुल वे होज़ेगा आपके तुमने राजकुमार वर्मा की एकांगी पड़ी ये आपके सरासर गल्द होज़ेगा भाई निमल कितमे से सुद वाकिय का चेन गरो देखें इन में से कौन सा वाकिय प्यारे साथ यह बिल्कुल सुद है भाई सुद वाकिय का चेन गरना है तो ये होज़ेगा आपके तुम वास्ताओं में चतुर हो ये बिल्कुल सुद है मेरे सेर असुद वाक्य का चेन गड़ना भई अब आपको असुद वाक्य का चेन गड़ना है इनमें से कौन सा वाक्य है वो आपके असुद है बिल्कुल सांदार जवा वातवा प्रेम करना तलवार की नोक पर चलना है यह असरासर गलत है सुन्दर वस्त हुए है और उसमें उपर से गुन भी है तो इससे सम्दित रिलेटेड भाई मुहावरा कुन सा है तो अगर आपका अनसर मेरे सेर सोने में सुगन होना है तो आप बिलकुल सत्य हो और सिलेक्शन के बहत करीब हो अबाओ रिस्त होने पर भी ठाट से रेंने वाले हैं तो उप्यूक्त लोकोक्ती बताओ दें भे वह जे हैं یعنی कि अबाओ रिस्त यानि गरीब होने पर भी ठाट बाट उसके कम नहीं होते तो इसके लिए आप कौन सी लोकोकती का परियोग कर सकते हो तो उसके लिए अगर आपने परियोग किया है तन पर नई लता पान खाये अलबता नेक्ष्ट इस सवाल के और बढ़ते हैं साथियों ये लीजिए भई निमन किस मौरे का आर्थे सही है इनमें से भई कौन से मौरे का आर्थे वो सही है बाकी के तीनों गलत है बताओ देखे फटापटे दस सेकंड का टाइम में पहरे साथियों इससे सवाल मैं आप सभी के पास जवाब देने के लिए बिल्कुल चोथ का चाहन होना अनिश्टकारी होना ये बिल्कुल आपके सुद है अपने परीचित विद्वान व्यक्ति का सम्मान नहीं होता अर्थ को देने वाली लोकोगती कौन सी है यानि कि जो भी आप से परीचित विद्वान व्यक्ति है उसका आप से सम्मान नहीं हो पतबाई इतने जल्दी बाजिम है तो बतो देखें कौन सी लोकोगती है वे तो वे है प्यारे साथियों गर का जोगी जोगना आन गाउं का सिद अपसन भी आपका बिलकुल सही है अब भाई जीके के सवाल लेते हैं उसके बाद मैं हमें इंगलिस के सवाल पर आगे वढ़ेंगे सबसे पहले जीके किलिर करते हैं ये देखें भाई चेतर पल की दिश्टी से राजस्तान का सबसे बड़ा क्रिश्टी जल्वायो खंड गोन सा है कितना सांदार जांदार सवाल है साथियों राजस्तान आई कोट एलडिसी दो जार तेबीस के लिए मोडल पेपर की श्रिंकला प्यारे साथियों लगातार जारी है सांदार तरीके से प्रिक्टी सेट कर रहे हैं तो अप्सन भी हो जाएगा भाई सूसक पस्मी मेदानी खंड सूसक पस्मी मेदानी खंड नेक्ष्टे सवाल के और बढ़ते हैं राजिस्तान की जलवाईू दसाओं के समझ में निमलिकित में से कौन सा कतन है वो बिल्कुल सुत्य है सत्य कतन की पेचान करना भई ये सवाल दोनों भई दिल दिमाग मस्तिक में चाप लेना अभी के भी तो अप्शन पहले वाला हो जाएगा भई राजिस्तान की जलवाईू दसाओं ये तापमान और वर्षा की चरम सिमाओं से युकते ये बिल्कुल आपके सत्य है निमन में से कौन सा युकम है वो सही सुमिलित नहीं आराम से पढ़ना है सोचना है समझना है और जवाब देना है साथियो इंद्रा गांदी लिप्ट प्रियोजना स्वाई माध्यपूर बिल्कुल सुद्ध है जाखम प्रियोजना परताबगड बिल्कुल सद्ध है सावन बादो कोटा ये भी बिल्कुल सुद है ओप्शन सी होजएगा आपके गलत नेक्स्ट इस सवाल के और बढ़ते हैं साथियों फटापड मेरे सबी साथी क्लास को लाइक करतें बाई एक बार राजिस्तान में निमल्कित मेंसे किस परकार की वरस्पती है वो नहीं पाइ जाती नहीं पाइ जाती पूचा गया भई राजिस्तान के तेरा नदी बेशिनों में कुल सत्य जल की संभावना कितनी है भै तेरा नदी बेशिनों में कुल सत्य जल की संभावना बतो देखें तो यह हो जाएगा आपके 15.6 million acre foot छेतरपल में राजिस्तान का जैसल मेर जिला दोलपूर जिले से कितना बड़ा है यह सवाल भी बड़ा इस्टार गलेना एक बार क्यों इस सबसे बड़े जिले का कंपरिजन कर रहे हैं हम सबसे छोटे जिले से अब कितना गुना बड़ा है वो आप सबी को पता होना चाहिए तो अपसन ड़ी होजएगा आपके 12.00 पोइंट है 6.00 गुना अरावली की निमलिकित परवत चोटियों को उनकी उन्चाई के अवरोई करम में वेश्दित कीजिए इस्टार गल लेना प्यारे साथ हैं उसे सवाल को सीटी में पूछा गया सवाल है यह दिल दिमाग मस्तिक में रहे एक सवाल को चाप लेना एक्जाम में डिटो सवाल आप सभी को देखने को मिलेंगा भई तो जर्गा असलगड कुंबलगड और रगुनादगड भई बिल्कुल सांदार जवाब होजएगा आप सभी का सरस्नात्मक देश्टी से राजिस्तान के बोती के सवरूप से निमलिकित मेंसे किने उचावच परदेशियों का हिस्सा है फटा अपर जवाब दो देखें मातर पांस सेगिन में सांदार लेवल के सवाल है साथ हूँ आज के मोडल पेपर में तो यह होजएगा आपके उत्री व्रिहत मेंदान प्राइदी फिये पठार निम्न मेंसे कौन सा पठार अरावली परवस से संबन नहीं रखता बिल्कुल वे होजएगा आपके बखेल खंड पठार वे नदी जो राजिस्तान के दक्षिन से परवेश करने के बाद यह स्वाल भी सांदार लेवल का है इसको भी स्टार गर लो एक बार बिल्कुल यह होजएगा आपके माही नदी कौन सा होजएगा माही नदी मध्य परदेश के अम्रोरु जिले में इस्तिते महिद जीले बई जहाँ पर यह जाकर निकलती है दियान रखना मेरे सबी साती नेक्ष्ट इस सवाल के और बढ़ते हैं बिजराल की पाड़ियों से निकलने वाली खाड़े पानी की जो नदी है आपके वो निमलिकित में से किस अपवातंतर का बाग है बतो देखें बिलकुल यह होजाएगा आपके बंगाल की खाड़ी का कोपेंद वरा प्रस्तूत जल्वायों परदेसों में से निम्न में से कौन सा युगम है वो सही सुमिलिक नहीं कितना सांदार सवाल है सात्यों आप खुद एकिए भई आज की क्लास के जो सवाल है उनका एक बार आप लेवल से कीजिए कितने सुनिंदा सवाल है तो ओप्सन भी होजाएगा भई आपके क्या होजाएगा ओप्सन भी बिलकुल गलत है निम्न में से राजिस्तान का कौन सा युगम है वो सही सुमिलिक नहीं न में से कौन सा आपके सई सुमिलिक नहीं एक तरफ मिट्यां दी गही है एक तरफ आपको जिले दिये गही है तो पेज़सान करों देखें कौन सा युगम है आपको गलत दीख रहा है मातर पांस सेकंड है जादा टाइम जादा टाइम नहीं मिलेगा आपको आंसर दिने के लिए बिलकुल यह होजाएगा आपके ओप्सन सी राजिस्तान में फल्यूरोसिस की समशा से पीडित आपके कुबड़ पटी छेतरे वो कहां पर रिच्टी थे थे कुबड़ पटी छेतरे वो प्यारे साथियों कहां पर रिच्टी थे थे बिलकुल यह है आपके नागोर और अजमेर में नागोर और अजमेर राजिस्तान में अमेरिकन कपास का उतपादन किन जिलों में होता है महासवाड़ा अनुमानगर और स्री गंगा नगर राजिस्तान में जिलों का पस्यम से पुर्वे की तरफ सही करम बताओ देखें जिलों का पस्यम से पुर्वे की तरफ सही करम तो वे हो जाएगा मेरे साती पजपद्रा काईलाना बाल समंद और राज समंद नेक्ष्टे स सवाल के वर बढ़ते हैं साती हों सब भी साती एक बार क्लास को लाई कर दें फटापः राजिस्तान बूच्छे तरह में पुर्ण रूपे रपेंड बेने वाली सबसे लंबी नदी बिल्कुली बेसिक विशन बनास हो जाएगा क्यों हो जाएगा बनास राजिस्तान में ओस से द्वार्शिक वर्षा बिल्कुल वह आप सभी के जैसल मेर और बाड मेर जैसल मेर और बाड मेर मिटी की लवनता और सारियता का ठोस उपचार क्या है लवनता और सारियता का उपचार बतो देखें लवनता और सारियता का उपचार तो यह मेरे साती जिपसम सोधन क्या है next question लेते हैं hussein जाँच आयोग का समद किस अंदोलन से हमिद हुसेन जाँच आयोग इसका समद कों से अंदोलन से बताओं देखें इस्टार गलना प्यारा साती हूँ इस स्वाल को अभी कि अभी तो ये है आपके विजोलिया किसान अंदोलन से नेक्स्ट किसे लेते हैं बेंगू ठिकाने के ठिकानेदार थे आपके अनूब सिंग इनको नजर करने के बाद है बेंगू का मुनसी अमरित लाल को इसे है मुनसी अमरित लाल निम्न में से किस सब्वेता इस तल से एक कपड़े का टुकड़ा मिला है इन में से कौन सी सब्वेता से केवल एक कपड़े का टुकड़ा मिला है बिल्कुल वे हो जाएगा आपके बाला थल क्या हो जाएगा बाला थल नेक्स्ट सवाल लेते हैं साथियों परजापती महायग्य का समंध किसे है परजापती महायग्य इसका समंध प्यारे साथियों किसे है बताओ देखें परजापती महायग्य तो इसका समंध है मेरे सेर आपके जुन जुनु किसान अनुलन से दिमा मीरभक्सève काशी, राम लखन, भीम, अद्ली चित्रकारों का समन्द हो कोन सी इदियासत उर भीम ये चित्रकार काशी समन्द रखते थे तो ये रखते ते पहला साथ यो उनियारा से कहां से उनियारा से सालीम सिंग के अवेली का निर्मान किसने करवाया सालीम सिंग की जो अवेली है इसका बाइ निर्मान करवाने वाला कोन था सालीम सिंग की अवेली का तो यह क्या था आपके खुद सालीम सिंग ने किसने किया था सालीम सिंग नेक्स्ट इस सवाल आता हुआ सुमेलित करो भाई ये सवाल आप सभी को अराम से रटेंड करना है सोचना है समझना है और प्यारे साथियों जवाब देना है तो राजपुताना जो राजपुताना आपके गजट है इसका प्यारे साथियों गजड तो प्यारे साथियों इसके संपाद कोने बतौ देखें तो इसके हैं आपके मौलवी मुराद अली माचार पत्र राजस्तान संपाचार संपाद कोने बिलकल दे वाद ग taneजिय संपाद कोने तूस दा समय들ल में मेरे सबी साथ ही एक बार इस सवाल ओपने दिमाग से निकालेई ना एकजाम में साथ ही, लिटो, सवाल आप सबी को देखने को मिल सकता है लेजिये भाई, next question लेते है इसी के साथ में फटापण मेरे सबी साथ ही اक बार टेलीग्राम ग्रूप को को जोइन कर ले वहाँपर आप सभी को सांदार त्रीके से वाह बीज के गोल में रूह में है इसका समन्द बाइ समय वह सकर अस 생각 हो बिलकुल सांदार इस व क्या है चैनल 10 किस जाती को अभूल फजल नैं गायन Selli की दुरुपद के पारंगत गाय को माना भई इस सवाल को आजकल LDC में से तरीके के सवाल देखने को बिलते हैं जुरूर नहीं आपका ICOAT LDC में है कोई से भी LDC हो उसमें यह सवाल आते हैं तो राइट आनसर मेरे साथ ही कलामवन्ड हो जाएगा क्लावन्ड है नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अब भाई पसातिया साब से क्या समझते हो पसातिया जितने सवाल इस्टार कर से हो भाई उतने कम है हर एक सवाल का लेवल सांदार जांदार है एकजाम में डिटो सवाल देखने को मिलेंगे वादा किया है साथ ही हूँ वादे को निबाया जाएगा एक्जाम इस बार 250 प्लस का स्कोर आप सभी को देखने को मिलेगा अगर आप रेगुलर क्लासें ले रहे हो तो तो राइट आंसर मेरे साथ ही अनुदानित भूमी हो जाएगा क्या हो जाएगा अनुदानित भूमी लीजिए बाई नेक्स्ट कुछन आता हुआ निम्न में से किस साहित्यकार ने विरह सतक यानि की बाव सतक तथा सिक्सा सागर गरंथ लिखे हैं भई तीन गरंथ है विरह सतक बाव सतक और सिक्सा सागर ये गरंथ किसके दोरा लिखे माहराना परताब की बतीजी तो यह थी आपके कीरण देवी कौन थी कीरण देवी माहराना परताब का छोटा भाई था आपके सक्ति सिंग इनकी पुत्री थी यह आप सभी को पता है भई और विकानेर के साथ से के बाई था आपके प्रित्वी राज इनके साथ इनका विव किसकी करते हैं बोल्या भूत की माच के ख्याल का जनम दाता किसे माना गया है माच के ख्याल का जनम दाता तो यह माना गया आपके बकसूराम को किसको बना गया है बकसूराम को बैसों के चित्रे के रूप में कौन विक्यात है बैसों के चित्रे इसके रूप में कौन विक्यात है बताओ देखें बैसों के चित्रे इसके रूप में विक्यात है मेरे साथ ही पर्मानंद सोयल कौन है पर्मानंद सोयल अब भाई थोड़ी सी स्पीड को बढ़ना होगा अजिता क्लास आपके लंबी खीजाएगी और उतना टाइम नहीं अब आपके पास करनल जम्स टोड ने किस रियासत के राजमेलों को सर्वेस्ट बताया भाई कोन सी रियासत के राजमेल है उनको प्यारे साथ यू सर्वेस्ट बताया है करनल जम्स टोड ने तो अगर आपका हमसर मेरे सेर बुंदी है तो भाई आप सेलेक्शन के बस कुछ ही कदमें दूर हो बारे देवरा परशिद एतियासिक इस्टल है वो किस जिले में है बारे देवरा परशिद एतियासिक इस्टल है वो कौन से जिले में है बतो देखें बारे देवरा परशिद एतियासिक इस्टल तो ये है मेरे साती बीलवडा में कहा पर है मेरे सेर बीलवडा में किस परदेश के विसाल राजिस्तान में समिलित होने से संयुक्त विसाल राजिस्तान का नाम करण हुआ तो कौन सा पर्दे से चबाकर आपके राजिस्तान में मिला था तब उसका नाम संयुक्त विसाल राजिस्तान हुआ था बिल्कुल सांदार जवाब मेरे सेर मतश्ये क्या हो जाएगा मतश्ये राजस्तान का उत्तर तोताधरी गल्ता को शित्मबर 2022 को राज्य सरकार के द्वार norm जारी की गई नवीन प्रिटन नीथी में कौन से प्रावदान सामिल है इसमुत जैसर की गई शित्मबर 2020 में राज्य सरकार के द्वार तो उप्सन डी हो देगा भाई आपके गेरिलू प्रेटन को बढ़ावा देना, ग्रामीर छेतरों में प्रेटन के लिए स्टार्ट अप है, बाकी आराम साब जान करें देख लेना, टेलिग्राम ग्रूप में डिटेल से बाई में डालता रहता हूँ, यह जो नवीन आपके सवाल है साथ ही हूँ, राजिस्तान आई कोट LDC के लिए, तो 43 वाइस्तान है भाई, कौन सा है, 43 वाइस्तान, राजिस्तान एकोनोमिक ट्रांसपोर्मेशन एडवाजरी काउंसिल के उपध्यक्स कोन बने है, राजिस्तान एकोनोमिक के ट्रांसपोर्मेशन एडवाजरी क जिता ये सवाल भी जितनी तारिफ करूँ अतनी कम है इसकी दिल दिमाग मस्तिक में हरे के सवाल को साफ लेना सपलता पक्किये साथ यूँ ये मेरा वादा है आपसे तो इंग्लेंड इसका बिलकुल राइट आंसर हो जाएगा अगला सवाल लेते हैं साथ यूँ कि आले में क रजट दोज़़ बीस इकीस के नुसार राज्य सरकार के एशियन एयों कॉमन वेल्थ गेम के सरण पद्यक विज़ताओं को कितनी इनाम राशी दी जाएगी तो ये दी जाएगी मेरे सेर साथ लाक रुपे कितनी साथ लाक है रुपे बीसवी पसुदन मतगरना दोज़़ 12-19 के वद्य में परदेश में गिरावट कितनी दर्ज हुए बैए कितना सांदार सवाल है साथ हूँ सीटी में पूछा गया था इस तरीके का सवाल है ये हो जाएगा आपके 1.66% 1.66% जनवरी 2022 में बारे सरकार दोबरा इसरो के चेर्मेन किने नूट किया गया बैए इस 2022 में तो इनका नाम है एस सोमनाथ या नाम है एस सोमनाथ लेजिए भाई नेक्स्ट इस सवाल आता वा यह बाइंद्रा गांधी नेरे वाला है यह आप डिटेल से पढ़ लेना आराम से यहां पर तो कुछ नहीं ज़दा इंद्रा गांधी सेर क्रेडिट योजना के तेत है निम्द में से कौन से अकतन सहीं नहीं कौन से अकतन प्यारे साथ यह सहीं नहीं है तो दूसरे वाला चोड़ देना बाकी अराम से एक बार देख लो आप यह यह योजना राजिस्तान सरकार के लो दोरा बजट वरस 2021 बाइस में गोफना की गई ती यह पॉइंट सबसे मेत बारत वन इस्तिती रिपोर्ट 2021 में राजिस्तान में सर्वादी के वनावरन वाले जिलों का सही समय कौन सा है सांधार मेत तो पुर्ण मोस्ट इंपोर्टन क्यूशन है सातियों हाई कोट LDC के लिए तो अपसन भी हो जाएगा भाई सबसे पहले उद्यपूर फिर अलवर और फिर बारी आती है परताब घड़गी अब सातियों हम इंगलीस के सवाल किलिर करते हैं आराम से सबी सातियों से निवजन रहेगा कि एक बार भाई कलास को लाइक कर दे ताकि आपके जितने भी LDC के सातिये उनके पास ये कलास पहुंच सके और हमारा उसला यूहीं बरक सवाल है वह हम और आप दोनों मिलकर करेंगे सी खलिस्तान से टुडे कोन सा टेंस आएगा बाई कोन सी फूरम आएगी इसमें आराम से पेचान करना है आराम से जवाब देना है जल्दी बाजी किसी बात की नहीं तो सिम आएगा बाई क्या हैगा सिम से लाष्ट इयर वोट ही खालिस्तान टेली विजन है वें धी पायर डॉक आउट आराम से सोचिए समझे धिमाग लगए है और बतो देखें तो इसमें आएगा आपके वोजए वोचिंग वोजए वोचिंग नेक्स्ट कीसे लेते हैं रोहन खालिस्तान एह हाउस रिसेंटली रोहन है खालिस्तान जिन्तां दिया गया है हाउस रिसेंटि ली तो क्या का मेरे साती जवाब दो देखें तो इसमें आएगा हेज़ बोर्ट यानि कर शुक्ट है ही खालिस्तान एनीठिंग सिन्स मौर्निंग दिया गया है बताऊब देखें बछह बिलकुल इसमें देगा हेज नोट बीन डूइंग का हिंट है भई यह बागी पेसिव एक्टी वाले तो आप एक किताब में कर सकते हो आराम से पीडियेप से पेन और कोपी आथ में लेकर क्या हैगा मेरे साथी आर्टिकल बढ़ना है आराम से सोच समझ कर जवाब देना है मेरे सेर तो इसमें आएगा आपके एन क्या जाएगा एन वुड्यू हेव खालिस्तान मोर सुगर वुड्यू हेव खालिस्तान मोर सुगर आर्टिकल वो डिटर्मिनर की पेचान गड़ना है मेरे साथी बिलकुल सम आजाएगा भई सम सुगर सच खालिस्तान स्टेटमेंट केन भी डेमेजिंग क्या आएगा बतो देगा फटा पट भाई आपको देखी है तो इसमाँजाएगा आपके इनी क्या जाएगा एनी लेजिए बाई नेक्स्ट कुस्ण लेता हूं देर एजस आर खालिस्तान सेम आपके दिक्ट है यह एज़ खालِस्तान मनी इनीज पोकेट बिल्कुल इसमें आजाएगा आपके much he is much money in his pocket next question लेते हैं fill in the blanks with the most appropriate preposition choosing from the option given below preposition बढ़ना है भाई देखिए Rajas is knocking Khalistan the door Rajas is knocking Khalistan the door तो इसमें आजाएगा मेरे साथी 8 क्या जाएगा 8 we pray Khalistan God Delhi we pray Khalistan God Delhi कौन सा preposition आएगा मेरे सेर तो इसमें आजाएगा आपके 2 क्या जाएगा मेरे सेर 2 what is the time Khalistan your watch ये तो बिल्कुली basic है मेरे सेर है इसमें आजाएगा आपके बाई इन नहीं आएगा बाई इन गलते सरा से बाई आएगा बाई अंदर थोड़ी है बाई आएगा बाई रिप्लेस वाले भी आप आराम से कर लेना टेलीग्राम ग्रुप से ये देखे बाई अंटोनियम बतो देखें ब्रोड़ गाएगा मेरे सेर अंटोनियम बताना है ब्रोड़ गा मातर पांस एक नहीं विलेंगे बाई इन इस सवालों में आपको मातर पांस एक तो ब्रोड़ का आता है आपके नेरो क्या होता है नेरो अनकेम्ट का बतो देखें अनकेम्ट Unkempt अर्थार्थ Neat क्या जाएगा Neat अपने दिमाग में सोचते रहे क्या होगा Right Answer Abandon का बतो देखें Abandon इसमें जाएगा आपके Regain क्या जाएगा Regain लीजिए भाई Next Christian में आप सभी के सामने रख रहा हूँ उम्मीद करता हूँ मेरे सबी साथ यूने क्लास को Like और Share कर दिया हूगा Synonym बताना भाई स्रेटाइल का सेट्राल का Synonym बतो देखें सेट्राल का Synonym बिलकुल इसमा जाएगा आपके Beren टिमीड का बतो देखें टिमीड का Synonym टिमीड का Synonym बतो देखें बिलकुल Si क्या जाएगा Si Ascend का बतो देखें Ascend का Synonym पटावड जवाब दो देखें इसमा जाएगा आपके माउंट क्या जाएगा माउंट सूज वनवर्ड अब वनवर्ड बताना है आगे पढ़ने की जूरूत नहीं आप हो Someone who eats a lot of food ज्यादा खाने वाला बिलकुल उसको बोलते हैं Gluten One who eats a human flesh Human flesh को खाने वाला बिलकुल Cannibal क्या बोलते हैं उसको Cannibal A lady who remains unmarried A lady who remains unmarried तो उसको आप एक सबत में क्या बोल सकते हो तो उसको बोल सकते हैं मेरे साथी Spinster क्या बोल सकते हैं Spinster иж the correct but now प्रिफिक्स08 मदाना आपको तो पॉलइट का बता वठो देखें पॉलिट का प्रिफिक्सापिक्स बता यह पॉलिट का द्लकुल। इसका आपका इंपॉलिट रेगुलर का बता देखें रेगुलर क मए रेगुलर का बता देखें बिल्कुल क्या जाएगा एरेगूलर हाडगा बतो हो देगा हाडगा यह बिलकुल best question, prefix、 prefix का एक स्वाल आपके गलत नहीं होगा अगर आप रेगुलर क्लास ले रहे हो तो इसका जाएगा आपके sip, hard sip, kind का बतो हो मेरे शेह काें काइंड नेस क्या हुजाएगा काइंड नेस सूज दी एप्रोफाइड ओप्शन विच एक्सप्रेस दी कर्यक्ट मिनिंग्फुल ओप दी गिवन एडियम फेज एडियम पेज का सवाल है एट डेगर है ड्रोवन एट डेगर ड्रोवन बेलुकुल इसमाजाएंगा आपके extremely bitter in mystery नेक्स्ट कृसा लेता हूं भई मैं आप सभी के लिए to raise an alarm तो raise an alarm तो raise an alarm तो raise an alarm इसमाजाए गापके तो warm the danger उन्दम आजाएगा मिरे पेशियॉ इसमें है ऐसमेंगा आपके प्रेंक्ली बरन दी केंडल था थो इसमेंगा आपके यून तो यह संत करेसाण दार न्जानदार क्रEEEE कोर्वर राजिस्तान आई कोट LDC मोडल पेपर 2023 के लिए उम्मीद करता हूं मेरे सबी साथ योने बैट टेलीग्राम गुरूप को जोइन कर लिया होगा और पीडिये विगरा सब पूरा लाव उठा रहे हो बिल्कुल फिरी में सांदार ग्रूप है साथ यो एक बार जोइन करके जरूर देखो बागी क्लास को लाइक कर दो अगर पसंद आए तो आजे तक कोई दिकत प्रेसानी नहीं है मिलते हैं साथ यो कल साम को आड़ बजे हैं एक सांदार राजस्तान आई कोट एलडी सी मोडल पेपर 2023 के साथ मैं जहिंद जे बारत है वंदे मादरम